जहां जहां आपका शरीर का अलाइनमेंट बिगड़ा है डॉक्टर शुरेंद उसको ठीक कर देते हैं कि लंबा शांस लेंगे छोड़ेंगे लंबा शांस लेंगे छोड़ेंगे लोगों का करना था कि हम लोग के पास पैसा है तो पैसा कर आप आ रहे हैं जिनके पास नहीं उनके लिए यहां लोगों को कमर में बहुत ज्यादा इलाज नहीं है तो हम जब आए थे तो तो पहले ही एक दिन में हमको जब यहां आये तो उसके बाद दूसरे दिन जब हम यहां आये तो हम प्रेश चल के यह दर्द हमको 20-25 साल से हम आठ साल के थे तब ही से हमको थोड़ा-थोड़ा दर्द था ज्यादा दिर हम बैठते थे तो बहुत आठारा नंबर इसर है हमारे इस बार भी ठीक लग रहा है तो हमको बहुत आराम हुआ था जो भी हम लोगा ट्रीटमेंट होता है पांच सेशन में होता किसी का बहुत ज्यादा गंभीर समस्या है तो उसको नेक्स्ट बार हम लोग एक महिना के बाद फॉलॉप के लिए बुलाते हैं आपको क्या हुआ ह स्क्रीन पर आपको नीलम जी और डॉक्टर सुरेंद्र यहां पर क्या कर रहे हैं यह बताने की जरुद इसलिए नहीं है क्योंकि सुरेंद्र जी काईड़ों वह विधा है जो आपके जोड़ों के दर्द को और तमाम तरह के दर्द को चुटकियों में दूर करने की दावा करते हैं कि अब दिला रखेंगे एक दम गर्दन देला है कि लंबर स्क्राइब फोड़ेंगे अब पूरी तरह नेक हो चुका है इनका पांच पासे सने शुरेंद्र जी कह रहे हैं और इनेक हो चुका है देखते रहे हैं आप इसे क्या हुआ अब क्या होगा अब कमर का करेंगे जो इनका में प्रूब्लम है कमर का दिक्कत भी है इनका अच्छा यह आजलो तो कि यह देखते रही है आप लोग नीलम जी का कि कमर का दर्थी खो रहा है अब कर दो लंबा शांस लेंगे छोड़ेंगे अगर जब तर्माम इलाजों के बाद अगर आप खतुत्साहित हैं तो एक बार यहां आई और आपको समझ में आ जाएगा इस डॉक्टर सुलेंद्र आखिर कौन सा जादू करते हैं अब इसके लिए लंबा शांस लेंगे छोड़ेंगे इस सब एक साथ पूर गया होगा सब एक साथ अगरेश्ट हो गया सीदा हो जाए अ जिए शरीट धिला रखेंगे अ शरीट धिला रखेंगे अ इस बेट को देखकर आप समझ सकते हैं कि यह कोई सोने वाला बेड नहीं है यह डॉक्टर सहाब का बेड है डॉक्टर सुरेंद्र जो काईरूप्रेक्टिक का ट्रीटमेंट करते हैं वो रोग जो बड़े बड़े डाक्टर साहब लोग ठीक नहीं कर पाते हैं वो लोग आते हैं थाक कर हरक हार कर डॉक्टर सुरेंद्र के पास और वो गले का दर्द या घोटने का दर्द या फिर वैसे कोई जोड का दर्द जिसको बड़े बड़े डॉक्टर साहब लोग हल जिसका समधार नहीं निकाल पाए उसको सुरेंदर साहब काईरोप्रेक्टिक ट्रीटमेंट के तहट 5-7-10 दिन ज्यादा जटल दोर्द है तो 10-20 दिन में ठीक करने का दावा करते हैं और हमने पीछली बार आपको यह बताया था कि कैसे सुरेंदर कुमार बहतरीन काम कर रहे हैं अब इसके लाबा इस बार सुरेंदर कुमार ने 5 दिवसिय एक शिविर कायोजन किया जिस शिविर में काईरोप्रेक्टिक ट्रीटमेंट के लिए लोग आए और उन लोगों को बुलाया गया जो लोग यह जो उपचार है वो अफोर्ड नहीं कर सकते हैं मतलब यह कर रहे थे और कई लोग जो बाहर से आए थे उनको रहने का जगा नहीं था सुरेंदर साहब ने उनको रहने का जगा भी मुहया करवाया और उसका भी पैसा नहीं लिया ऐसे डॉक्टर्स आप पता नहीं आप सुनकर विश्वास कर पाएंगे कि नहीं की होते हैं लेकिन को नमसकार सबाहले और धन्यबाद कि आप रिपोर्टिंग के लिए आएडिया यही आ है कि हम लोग ओए हर से और वद्शा से बाहर से बहुत ही इस समय से लोगों का करना था कि हम लोग ट्रीट्मेंट नहीं कर पाएंगे थोड़ा कोशली ट्रीट्मेंट है तो हम लोग सो दिए और हम लोगों को कौन सा रोग लेकर लोग आए थे सबसे ज़्यादा कमर दर्द सैटी का है कमर में नस्ट दब गया और पैर में जा रहा है उसके बाद घुटना दर्द कंधा घर्दन दर्द सबसे ज़्यादा है जो लिविंग इस्टाइल डिजीज अब बताया थे कि सुरिंदर जी मिस्ट्री है मेरे लिए कि डाक्टर सहाब लोग इतना कमर में तिल लगा रहा है दवाई खिलवा रहा है जादू कुछ नहीं है कोई भी चीज का अगर मिसलाइमेंट है उसको जब तक करेक्शन नहीं करेंगे तो उसमें वाइल लगाने से कुछ नहीं होगा मेडिसीन आप दे रहे हैं तो मेडशीन खाने से टेम्परोरी होगा हमेशा के लिए करना है तो काई पर काम करना हो जो एक्शुल को जान गया पशे पांशे साथ मेना पहले मिलें इस थे अभी तो बहुत सारे लोग जान गये कि हाँ इस सीज का इलाज यहीं है और आप दे करता है कि दूआ दे रहा है कि क्या दे रहा है अब उन लोगों से बात करेंगे जो लोग यहां पर आकर फ्री में इलाज करवा गए हैं क्या नाव मेडम आपका मतलब हम वीडियो देखे थे जिसके पास पैसा नहीं है फ्रीज में अपना इलाज करवाएं और फिर हम एक बार पहले भी इलाज करा के सर से गए हैं एक महिना पहले और फिर फ्री वाला था हमको कमर में दर्द था इनका कमर दर्द इंका कमर दर्द नहीं चलाती हो कभी बच्पन में गई होंगी फिसल गई होंगी वेसे हो या कुई भड़िय। भी पजड़न लगाना बहुत सारा काम हो घ्या सब्सक्राइब आप इनसे थे डिन से था उनक्स नक्लाएं था उनक्श्यप्डर से हां बैठते थे तब ही से हमको थोड़ा थोड़ा दर्द था जादा दिर हम बैठते थे तब बहुत आठारा नंबर इसर है हमारे डोक्टर हैं ये 17 के पास जा चुके हैं लेकिन कोई आराम नहीं हुआ था हमको कितना पैसले खर्च हुआ हुआ है इस बार भी ठीक लग रहा थे तो हमको बहुत आराम हुआ था पूछिए उनका पांच्वा से सन नहीं है हम लोग पांच वागशन है तो वह बहुत ज़्यादा के लिए लेकिन ज्यादा दर ज्यादार लोह का तर तो एक बार तो कराएं सर से पैसा दे करना अभी साहिए मुशकुलाया रहे तो ना पाल कहां से मैरा घर सिद्धी है क्या हुआ था वहीं कमरदर और भादर ठीक लग रहा है अग्दम कंप्लीट हो गया है ठीक पास दिन में कहां रुके हुए वहीं मेरा बैटा रहता है क्या कि आपके साथी कमरदर भादर करते हैं तो प्रेस की ठीक ठीक थाकी ना दावा और नहीं देते हैं बहुत ज्यादा किसी दर्द है तो टेंपरोडी पेंड रिलीप थोड़ा देन के लिए एक दो दिनके लिए पांच दिनके लिए देते हैं अधर्वाव क्या नाम क्या है मनेर से क्या हुआ हमको कमर में बहुत ज्यादा सलिफ डिक्स हो गया था और बहुत जगा देखाय सुना है सारे डॉक्टर करे थे कि आपरेशन ही होगा कमर को अपरेशन हो था इसका और कोई इलाज नहीं है तो हम बहुत जगे मैंने बहुत पैसा खर्चा हम भी कर चुके हैं आट हमको साथ-ाथ महीन हो चुका है इनके बारे में कैसे मालम चुला के बारे में हम यूटूब पर वीडियो देख रहे थे तो देखते देखते फिर हम सोचे कि चलते ही न स्टुब कर देखाने के बात में जब वीडियो हम देखे थे तो इनके पास हम आए तो हम जब आये थे तो हम अपने प्रशांग कर आया तो हमको पहले ही एक दिन में हमको यहां को जब यह हूँ ऑना के बाद दूसरे दिन जब हम यहां आए तो हम पने पर पर चल के आए उनका वह वाला वीडियो है जो दो लोग टांग के लोग लेके आए थे इनको पर पफिर हाँ भगवान से कम नहीं है बहुत कर सकते हैं पर पर खड़ा है हमको भी मने आसा उमिद खतम हो गया था कि हमरा दूसरा कोई इलाज नहीं है तो अभी जितना दरी हम ख़ड़ा है इतना देर भी नहीं हम रह पाते थे माने अब कहिए ने कि दोनों मैंने आदमी कांके लाए थे और अभी ठीक होया कि और दू कुछ चलेगा ने इनका तो हो सकता है कि और नेक्स्ट के बाद फिर से इनको भुलाएंगे अगर थोड़ा बहुत प्रोलम होगा तो कंप्लीट ही कर देंगे ताकि अपना बाकी का जिंदगी अच्छे से जीपा है क्या उमार है मानु दिख्षित हमारा नाम है हम आये हैं यूटूब चैनल से जुड़े हुए हैं तो अभी हमको काफी रिलिफ है अच्छा महसूश कर रहा है बिल्कुल बिल्कुल सर को तो हम थेंक्यूब बोले कि हमको आरा जो बैक पैं था वह बहुत हमको आराम मिला है तो सरका बहुत बहुत धन्यवाद की और फिर सीवीर है तो और एक्षा धान्यवाद कि हमको टेट्वेंट मिला मजा आगा विल्कुल वेलकुल क्या नाम है आपका चंदा जी कहां से इनको सर्वाइकल में प्रोब्लम है और कमर में भी है मतलब होल बड़ी पे नहीं को ज्वाइंट पें सब जगहां यह चलते चलते गिर जाती है बेहुत हो जाती है अभी पहला सेशन उनका हुआ है अब तो हम फीड़एक लेंगे कि बेहुत हुई कि नहीं कल के बाद सुकुलवा में कहां क्या हुआ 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 के सर में दरदर आता नस दब रहा है पहले आके इलाज करा चुके हैं आप खुद का हुआ था आपको हमको यह जो जे थी है कुला उससे उठाना ज़राता और ठेवना जो है यह आपको उठवा दिये हैं चलते मिलने इंचे आप कमाल कर रहे हैं कमाल कहिए जो कहिए हम लोग चलिए यह सुरेंदर जी का कमाल यह है कि यह साहब अपने पैरो पर खड़े होकर यहां नहीं आये थे अभी चल कर आपको दिखाए इनका वीडियो भी हम लगा देंगे आप देख चुके होंगे और मैंड़ हुमारी गोपाल करेंगे का एक सबसे ज्यादा फाइदा यह है कि सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा कि क्या है और तब आप उसका फाइदा मिलेगा कि आप लाखों रुपए कहीं गवा चुके हैं फिर एक बार आएंगे इस दफ्तर में आईए आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इ दफ्तर में आपको हम ठीक करके दिखाएंगे बाकि मेरा नाम पर शांतरा है आपकी प्रतिक्रियका इंजार रहेगा आप जंता रिंख्शन देख रहे थे बहुत बहुत धन्यवाद